जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के top_5 बांध के बारे में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नंबर एक पर आता है टिहरी_बांध, उत्तराखंड। ये भारत का सबसे ऊंचा बांध है और ये 260.5 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। इस बांध के निर्माण की लागत एक बिलियन अमेरिकी डॉलर थी। टिहरी_बांध दुनिया के सबसे ऊंचे बांधों में से एक है। टिहरी_बांध भागीरथी नदी पर स्थित है और इसमें 1000 मेगावाट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी उत्पादन की क्षमता है। दूसरे नंबर पर आता है भाखड़ा_नागल_बांध, हिमाचल प्रदेश। 226 मीटर ऊंचे इस बांध को बिलासपुर में सतलज नदी के ऊपर बनाया गया है। एक और बांध नीचे की ओर है जिसे नागल बांध कहा जाता है। एक साथ दोनों बांधों को भाखड़ा_नागल बांध कहा जाता है। वर्ष उन्नीस सौ तिरसठ में इस बांध की निर्माण लागत रू दो सौ पैंतालीस दशमलव दो आठ करोड़ रू थी। भाखड़ा_नागल बांध तीन राज्य सरकारों, राजस्थान, हरियाणा और पंजाब का एक संयुक्त उद्यम है। तीसरे नंबर पर आता है सरदार_सरोवर_बांध, गुजरात। ये बांध भारत के पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वी पटेल की दूरदृष्टि थी। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 5 अप्रैल 1961 को इस बांध की नींव रखी थी। हाल ही में प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने अपने सड़सठवें जन्मदिन पर सरदार_सरोवर_बांध का उद्घाटन किया। इसकी ऊंचाई एक सौ तिरसठ मीटर है, जिसकी लंबाई 1210 मीटर है। ये बांध 1450 मेगावाट की बिजली पैदा करने की क्षमता रखता है। यह नर्मदा नदी पर बना हुआ है। चौथे नंबर पर आता है हीराकुंड_बांध, ओडिशा। ये बांध महानदी नदी पर 60.96 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। उन्नीस सौ सत्तावन में निर्माण की कुल लागत एक दशमलव शून्य एक बिलियन थी। इसकी लंबाई 25.8 किलोमीटर है। ये बांध 307.5 मेगावाट की बिजली पैदा कर सकता है। पांचवें नंबर पर आता है नागार्जुन_सागर_बांध, तेलंगाना। ये बांध कृष्णा नदी के तट पर बना हुआ है। इसकी निर्माण लागत 1300 करोड़ रुपये थी। इसकी ऊंचाई 124 मीटर, लंबाई 1450 मीटर और यह 816 मेगावाट की बिजली पैदा करने की क्षमता रखता है।
दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। जय हिंद, जय भारत।